अगर आपके computer या laptop में जो operating system है वो operating system crash कर गया है और आप अपने computer से data recover करना चाते हैं तो आज में आपको एक ऐसा असन तरीका बताने वाला हो जिसकी मदद से आप अपने crash operating system से भी data recover कर सकते हैं चाहे वो operating system Windows 7 हो 8 हो 10 हो या 11 हो आप किसी भी crash operating system से भी आप अपने computer में important data recover कर सकते हैं तो चली देखते हैं यह data कैसे recover होगा data recovery करने के लिए सबसे पहले हमें एक bootable pin drive की requirement होगी चाहे वो Windows 7 की हो 8 की हो 10 की हो या 11 की हो bootable pin drive बनाने के लिए आपको ISO file download करना होगा ISO file download करके refuse एक software आता है इसे आप bootable बना सकते हैं अगर आप detail में जानना चाहते हैं कि bootable pin drive कैसे बनाते हैं या ISO file कैसे download करते हैं तो इन सभी का video मैंने बना रखा है सभी का link मैंने description box में दे रखा है आप वहाँ से देख सकते हैं आपके मन में सवाल होगा कि आपका window तो crash कर चुका है तो आप bootable कैसे बनाएंगे तो bootable बनाने के लिए आपको को जुगार लगाना होगा किसी दूसरे computer या laptop से pin drive को bootable बनाना होगा या किसी भी cyber cafe जाकर के बूट मेन्यों होते हैं कुछ computer या laptop के boot menu मैंने यहां दे रखे यहां से आप देख ले बूट मेन्यों ओपन होने के बाद आप यहां से अपने pen drive को select कर ले यहां आप next में क्लिक करें यहां प्रेपेर योर कंप्यूटर में क्लिक करें यहां प्रेपल सूट में क्लिक करें यहां सिस्टम इमेज रिकवरी में क्लिक करें यहां पर आपके computer में जो भी operating system install होगा वहां सो हो जाएगा यहां से आप उसे open कर ले इसे आप cancel कर ले, next करे, यहाँ advance में क्लिक करे, यहाँ install or drive में क्लिक करे, यहाँ ok करे, तो यह हमारा एक window open हो चुका है, यहाँ से आप अपने computer को access कर सकते हैं, आपके computer में जो भी important data है, किसी भी drive में आपने data रखा है, यहाँ से आप उसे copy कर सकते हैं, चाहे वो external drive लगा के copy कर ले, यहाँ C drive से D drive में या E drive में भी copy करना चाते हैं, आपके C drive में कोई important software का data है, या कोई personal information या जो भी आपका important data है, जिसका copy लेना चाते हैं, उसे आप अपने C drive से या जिस भी drive से copy करना चाते हैं, उसे copy कर ले, जैसे मुझे यह data copy करना है, तो मैं इसे select करके copy कर लेता हूँ, इसे मुझे दूसरे drive में रखना है, तो इसे मैं दूसरे drive में paste कर देता हूँ, यहाँ पे आप एक चीज ध्यान रखेंगे, जब भी आपका data paste होगा, वो इस तरह का symbol में दिखेगा, अगर यह symbol आपको दीख रहा है, इसका मतलब आपका data paste हो र इसे symbol हट जाएगा, नॉर्मल हो जाएगा, इसका मतलब आपका data copy paste हो चुका है, चेक करने के लिए आप फिर से this PC में क्लिक करें, यहाँ आप देख सकते हमारा data आ चुका है, हम इसकी property भी देख लेते हैं, यहाँ आप देख सकते हैं, यह 99 MB के आसपास का यह मेरा data था, जो computer या laptop में crash operating system होने के बावजूद भी आप अपने computer या laptop से data recover कर सकते हैं, तो उमीद करता हूँ आज का यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, इसी तरह के informational वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को subscribe करना बिल्कूल न भूले, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like करना भी न भूले, अगर आपके मन में कोई confusion है, कुछ पूछना चाहते हैं, तो हमें comment करके पूछ सकते हैं, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, thank you